हरियाणा विधानसभा में हिसार एयरपोर्ट जमीन को लेकर चाचा Abhay Chautala और उनके भतीजे उप मुख्यमंत्री Dushyant Chautala के बीच जुबानी जंग देखने को मिली। इस दौरान Abhay Chautala ने हरियाणा के उप मुख्यमंत्री Dushyant Chautala पर गंभीर आरोप लगाए तो वहीं जवाब में Dushyant Chautala ने भी उन्हें एफिडेविट देकर अपने आरोपों को साबित करने को कहा और साथ ही उनके खिलाफ विशेषाधिकार हनन का प्रस्ताव लाने की चेतावनी भी दे डाली। दरअसल इंडियन नेशनल लोकदल के विधायक अभय सिंह चौटाला ने हिसार एयरपोर्ट का मुद्दा उठाते हुए कहा कि हिसार को इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम देकर मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर और डिप्टी सीएम Dushyant Chautala ने पोस्टर छपवाए और भूमाफिया खड़ा किया। इनेलो विधायक ने आरोप लगाया कि गरीब किसानों की जमीनें बनाकर सरकार के लोगों ने कोड़ियों के भाव खरीद ली। तो वहीं इन आरोपों का जवाब देते हुए डिप्टी सीएम Dushyant Chautala ने आरोपों को झूठा करार दिया और कहा कि सरकार ने 7,200 एकड़ भूमि को खरीदा है, यहां से लगती सड़कें भी सरकारी जमीन पर बन रही हैं। उन्होंने कहा कि सरकार इस प्रोजेक्ट को भविष्य को देखते हुए कर रही है। Abhay Chautala के आरोपों का जवाब देते हुए Dushyant Chautala ने कहा कि अगर उनके पास किसी तरह के कोई सबूत है तो वो उसे लेकर आएं और उसकी जांच कराई जाएगी। इसके बाद Abhay Chautala ने Dushyant पर पर्सनल आरोप लगाए कि उनकी कंपनी ने जमीन खरीदी है, लेकिन इस दौरान Dushyant Chautala को लेकर Abhay Chautala की शब्दावली पर स्पीकर ने ऐतराज किया और Abhay Chautala ने आपका मंत्री कहा तो स्पीकर ने उन्हें सम्मान का पाठ पढ़ाया और कहा कि Dushyant Chautala सबके मंत्री हैं। वहीं जेजेपी विधायक जोगीराम सिहाग और राज्य मंत्री अनूप धनक की ओर से Abhay Chautala के खिलाफ सदन में विशेषाधिकार हनन प्रस्ताव लाया गया। सदन में स्पीकर ने प्रस्ताव के समर्थन में सदस्यों का समर्थन खड़े होकर मांगा और इसके बाद सत्ता पक्ष के तमाम सदस्यों ने खड़े होकर प्रस्ताव का समर्थन किया और चौटाला के खिलाफ विशेषाधिकार हनन का प्रस्ताव मंजूर हो गया।
For watching the video. If you like it, please press the like button, share your views in the comment section, and please subscribe to INDIA NEWS TV for more such updates.